सब्सक्राइब करें Guruji वर्ल्ड और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Guruji वर्ल्ड में। 100 प्रश्नों के माध्यम से मार्च महीने का संपूर्ण करंट अफेयर हम लोग डिस्कस करेंगे, यानी कि उन 100 क्वेश्चंस को देखेंगे जो मार्च 2023 के करंट अफेयर के क्वेश्चंस होंगे और परीक्षा में जो प्रश्न बनेंगे करंट अफेयर के साथियों इसी क्लास से बनेंगे। तो आप सभी लोग इस क्लास के 100 क्वेश्चंस को तैयार करेंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि बोला टिनुबू किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो अभी मार्च के महीने में साथियों बोला टिनुबू कहां के राष्ट्रपति बनाए गए हैं? नाइजीरिया के राष्ट्रपति बनाए गए हैं। पहली बात आपको ये ध्यान रखना है। उसके बाद आपको साथियों दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपसे पूछा जाएगा कि बताइए भाई साइप्रस के राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो साइप्रस के राष्ट्रपति कौन बने हैं? निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स जो है ये साइप्रस के राष्ट्रपति बने हैं। ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस देश का डीकिन विश्वविद्यालय गिफ्ट शहर में अपना परिसर स्थापित करेगा। चलिए तो बात करें चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या ऑस्ट्रेलिया इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। आपको ध्यान रखना है साथियों, ऑस्ट्रेलिया देश का जो डीकिन विश्वविद्यालय है ये गिफ्ट शहर में अपना परिसर स्थापित करेगा, जी I F T शहर में। उसके अलावा साथियों अगर बात करें यहाँ पर जापान और भारत की बात करें तो आपको ध्यान रखना है कि भारत और जापान के बीच एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास शुरू हुआ है, तो उसका नाम क्या है? धर्म गर्जियन है। आपसे परीक्षा में प्रश्न ये बनेगा कि भारत और किस देश के बीच धर्म गर्जियन नामक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास होता है, तो भारत और जापान के बीच होता है, ये आपको ध्यान रखना है। हाल ही में किसे पीआईबी का प्रधान महानिदेशक नियुक्त किया गया है? सबसे पहले अगर बात करें पीआईबी का मतलब क्या है, तो press bureau of press information bureau हो जाएगा। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का प्रधान महानिदेशक किसे बनाया गया है? तो राजेश मल्होत्रा को बनाया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अब दूसरी बात आपको यह ध्यान रखना है कि नासा ने निकोलो फॉक्स को पहली बार एजेंसी की महिला विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी कि आपसे पूछा जाएगा कि नासा ने किसे पहली बार एजेंसी की महिला विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है, तो निकोला फॉक्स को किया है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में गोदरेज इंडस्ट्रीज ने अपने रसायन व्यवसाय के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, तो आपको ध्यान रखना है विशाल शर्मा का नाम। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि गोदरेज इंडस्ट्रीज ने अपने रसायन व्यवसाय के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है, तो विशाल शर्मा को किया है। अगर बात करें साथियों उसके अलावा आपको जो ध्यान रखना है कि भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो राजीव रघुवंशी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आप लोग देखेंगे और बताने की कोशिश करेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता किया है? तो किसने किया है? बांग्लादेश ने किया है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके अलावा अगर साथियों बात करें जो मोहम्मद शहाबुद्दीन है, बांग्लादेश की बात करें तो आपसे पूछा जाएगा कि बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो मोहम्मद शहाबुद्दीन जो है ये बांग्लादेश के बाईसवें नंबर के राष्ट्रपति बने हैं। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव कहाँ पर शुरू किया गया है? तो कहाँ पर शुरू किया गया है? असम में शुरू किया गया है, यह आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके अलावा साथियों अगर बात करें असम की जिक्र किया गया था, तो अगर असम से आपसे पूछा जाए कि असम के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ ली है, तो गुलाब चंद कटारिया ने असम के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस देश में शिन्यू मैत्री अभ्यास में भाग लिया है? तो आपको ध्यान रखना है भारतीय वायुसेना ने जापान में शिन्यू मैत्री अभ्यास में भाग लिया है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके अलावा साथियों मैं आपको बता चुका हूं कि भारत और जापान के बीच एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास शुरू किया गया है जिसका नाम है धर्म गर्जियन। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में नेक्स्ट जनरेशन फ्यूल्स पर आईआईटी मद्रास ने किस देश के साथ साझेदारी की है, बताने की कोशिश कीजिए। तो साथियों किस देश के साथ साझेदारी की है, तो डेनमार्क के साथ साझेदारी की है, यह आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर बात करें आईआईटी मद्रास की, तो आईआईटी मद्रास इसरो के लिए स्पेस फ्लाइट प्रशिक्षण मॉड्यूल विकसित करेगा। यानी कि आईआईटी मद्रास जो है ये किसके लिए, तो इसरो के लिए एक स्पेस फ्लाइट प्रशिक्षण मॉड्यूल विकसित करेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आप सभी लोगों से मैं रिक्वेस्ट है कि एक बार क्लास को आप सभी लोग लाइक कर देंगे और क्लास को एक बार आप सभी लोग शेयर अवश्य कर देंगे, क्योंकि आपका शेयर करना क्लास को हमें ऊर्जा प्रदान करता है। तो नवे नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में किसे केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अच्छा क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जिष्णु बरुआ का नाम आपको ध्यान रखना है, इनको अभी हाल ही में केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। साथियों अभी मैंने आपको बताया था कि पीआईबी यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है, तो राजेश मल्होत्रा को नियुक्त किया गया है, यह भी आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए कि हाल ही में कौन सा राज्य वैश्विक उत्तरदायी पर्यटन शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है, तो कौन सा राज्य कर रहा है साथियों, केरल कर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अगर केरल की बात करें साथियों तो केरल में मंदिर में अनुष्ठान कर्तव्यों को पूरा करने के लिए रोबोटिक हाथी पेश किए गए हैं। तो साथियों आपसे पूछा जाएगा कि बताइए किस राज्य के मंदिर में अनुष्ठान कर्तव्यों को पूरा करने के लिए रोबोटिक हाथी पेश किए गए हैं, तो केरल आपको बताना है। चलिए हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल फ़िलहाल में साथियों रश्मि शुक्ला को सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें साथियों, यहाँ पर भारतीय टेलीफोन उद्योग के जो सीएमडी बने हैं, चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं, वो कौन बने हैं? राजेश रॉय बने हैं, इनका भी नाम आपको ध्यान रखना है। चलिए तो साथियों इस वीडियो के माध्यम से मार्च महीने का संपूर्ण करंट अफेयर साथियों कवर कर दिया जाएगा। अगर आप लोग साथियों करंट अफेयर में कोई दिक्कत है तो जिस प्रकार से इस चैनल के माध्यम से साथियों, जैसे कि मार्च महीने का करंट अफेयर यहाँ पर बनाया गया है, सौ प्रश्नों में कवर किया गया है, उसी प्रकार से फरवरी और january महीने का भी करंट अफेयर आपको देखने को मिल जाएगा। ऑलरेडी साथियों वो इस चैनल के माध्यम से आपको उपलब्ध कराया जा चुका है, आप लोग वीडियो वाली लिस्ट में जाकर उन वीडियोस को भी जरूर देख सकते हैं। चलिए, तो हाल ही में किस राज्य के तीन जिलों में सोने की खानें मिली है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, स्टार लगाकर इस प्रश्न को अपने माइंड में स्टोर करेंगे। तो ओडिशा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओडिशा के तीन जिले हैं जहाँ पर सोने की खानें मिली हैं। अगर बात करें ओडिशा की तो आपसे पूछा जाएगा कि भारत का पहला एग्री चॉटबॉट चैटबॉट अमा कृषाई जो है कहां पर लॉन्च किया गया है? तो ओडिशा में लॉन्च किया गया है। उसके बाद देखिए हाल ही में बॉन थुओंग किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो किस देश के बने हैं? वियतनाम के राष्ट्रपति अगर आपसे पूछे जाएं तो बॉन थुओंग का नाम आपको ध्यान रखना है, ये वियतनाम के राष्ट्रपति हैं। कौन? बॉन थुओंग। चलिए उसके अलावा वियतनाम के राष्ट्रपति आपको ध्यान रखना है और नाइजीरिया के राष्ट्रपति भी आपको ध्यान रखना है। अभी पहला ही प्रश्न मैंने डिस्कस किया था कि बोला टिनुबू किस देश के राष्ट्रपति हैं, तो नाइजीरिया के राष्ट्रपति हैं। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस राज्य ने शीतलन कार्यक्रम को लागू करने के लिए संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई के साथ समझौता किया है? तो तमिलनाडु राज्य ने साथियों शीतलन कार्यक्रम को लागू करने के लिए यूएई के साथ समझौता किया है। बात करें यहाँ पर फिर से अगर तमिलनाडु की बात करें तो पूछा जाएगा भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट चेंगलपट्टू कहां पर लॉन्च किया गया है? तो तमिलनाडु में लॉन्च किया गया है। हाल ही में किसने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती है? चौवन साल बाद किस राज्य ने संतोष ट्रॉफी जीती है? तो कर्नाटक ने साथियों जीती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर बात करें प्रधानमंत्री मोदी ने कर्नाटक में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। आपसे पूछा जाएगा कर्नाटक में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा साथियों किस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है? तो शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में विशेष शासन शिविरों का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो कहां पर किया गया भाई? जम्मू कश्मीर में किया गया है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन देखिए, लेकिन उससे पहले एक महत्वपूर्ण चीज हम लोग देख लेते हैं कि एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस कहां पर शुरू हुई है साथियों? श्रीनगर में शुरू हुई है, ध्यान रखना है। हाल ही में मऊगंज किस राज्य का चौवनवा जिला बना है? मऊगंज किस राज्य का चौवनवा जिला बना है? तो साथियों मध्य प्रदेश का चौवनवा जिला कौन सा जिला बना है?
चौवनवा जिला, सॉरी चौवनवा नहीं बल्कि तिरपनवा जिला पूछा जा रहा है। तिरपनवा जिला जो बना है वो मऊगंज बना है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है साथियों, तो मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित किया गया है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की खरीद पर रोड टैक्स और पंजीकरण शुल्क माफ करने की घोषणा की है। चलिए, तो उत्तर प्रदेश इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के द्वारा यह घोषणा की गई है। चलिए, अगर बात करें कि फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है, किस राज्य ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है, तो उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया है, ये बात आपको ध्यान रखना है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो अच्छा क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपसे पूछा जा रहा है क्या हो सकता है। तो उत्तराखंड इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी। अगर बात करें भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक जो है वो कहां पर स्थापित होगा, तो उत्तराखंड में स्थापित होगा, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में किस इंडो अमेरिकन महिला को अमेरिका की एक जिला अदालत का पहला न्यायाधीश नियुक्त किया गया है या नामित किया गया? हाँ, नामित किया गया है। तो साथियों किसको नामित किया गया है? तेजल मेहता को नामित किया गया है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें अमेरिका ने ईरान पर तेल और पेट्रो केमिकल से संबंधित नए प्रतिबंध लगाए हैं, ये बात भी आपको जो है वो ध्यान होना चाहिए और याद होना चाहिए। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यहां पर आपसे साथियों पूछा जा रहा है कि हाल ही में तेईसवां राष्ट्रमंडल कानून सम्मेलन कहां पर शुरू होगा? तो कहां पर शुरू होगा साथियों? गोवा में शुरू होगा तेईसवां राष्ट्रमंडल कानून सम्मेलन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगर यहां पर बात करते हैं साथियों जो केंद्रीय मंत्री है जिनका नाम है भूपेंद्र यादव, इन्होंने गोवा में आर्द्रभूमि बचाओ अभियान शुरू किया है। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि भूपेंद्र यादव के द्वारा आर्द्रभूमि बचाओ अभियान शुरू किया गया, कहां पर शुरू किया गया है? तो गोवा में शुरू किया गया है। कई प्रकार के प्रश्न बनेंगे, पूछा जाएगा आर्द्रभूमि बचाओ अभियान कहां पर शुरू किया गया, तो गोवा में शुरू किया गया है। तो कुल मिला के जितना साथियों आपको करवाया जा रहा है उतना आप लोग कर लेंगे, करंट अफेयर के सेक्शन में आपको कोई दिक्कत महसूस नहीं होगी। चलिए उसके बाद देखिए कि हाल ही में शिक्षा मंत्री ने किस आईआईटी में नए बीएससी नए बीएस पाठ्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो नए बीएस पाठ्यक्रम का शुभारंभ जो किया है साथियों आईआईटी मद्रास, इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि किस शिक्षा मंत्री ने, सॉरी शिक्षा मंत्री ने किस आईआईटी में, तो आईआईटी मद्रास में नए बीएस पाठ्यक्रम का शुभारंभ किया है, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर की, तो अनुराग ठाकुर ने आईआईटी रोपड़ में युवा उत्सव की शुरुआत की है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में सेवलॉन इंडिया ने किसे दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर बनाया है? तो साथियों किसे बनाया है ये आपसे पूछा जा रहा है, सचिन तेंदुलकर को बनाया है सेवलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर, किसे? तो सचिन तेंदुलकर को बनाया है। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है साथियों कि पेप्सी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है पेप्सी ने, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है, यानी कि लेखा महानियंत्रक साथियों किसे नियुक्त किया गया है आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा क्वेश्चन है, बताने की कोशिश करेंगे। तो एस एस दुबे का नाम आपको ध्यान रखना है, इनको लेखा महानियंत्रक जो है वो बनाया गया है। अगर बात करते हैं साथियों प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस ने किसको अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है, तो पंकज गुप्ता को साथियों प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस का एमडी और सीईओ नियुक्त किया है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए तो साथ ही वीडियो को लाइक करते जाइए और वीडियो को शेयर भी अवश्य कर दीजिएगा, हो सके तो वीडियो एंड से पहले या वीडियो पूरी देखने के बाद साथियों वीडियो को शेयर करेंगे। पच्चीसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपको बताना है कि किसने India's struggle for independence Gandhian era नामक पुस्तक का विमोचन किया है। तो साथियों किसने किया है, आप सभी लोगों को यहाँ पर याद रखना है रमा सुब्रमण्यम का नाम, इन्होंने इसका विमोचन किया है। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर बात करें साथियों इंडियाज वैक्सीन ग्रोथ स्टोरी नाम की पुस्तक की, तो इसका विमोचन किसने किया है? डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने इसका विमोचन किया है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल सबा को कहाँ का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो अगर आपसे पूछा जाए साथियों कुवैत का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है, तो ये नाम आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल अल सबा को कुवैत का जो है वो साथियों प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि वियतनाम का राष्ट्रपति किसे बनाया है, तो मैं आपको बता चुका हूं वॉन थू ओंग को वियतनाम का राष्ट्रपति बनाया गया है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में कहा एससीओ के तहत पारंपरिक चिकित्सा पर पहला B to B conference and expo आयोजित किया गया है। तो साथियों कहां पर आयोजित किया गया है? असम में आयोजित किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ग्रांड महोत्सव कहां पर आयोजित किया गया था, तो असम में आयोजित किया गया था। उसके बाद देखिए साथियों कि हाल ही में पेटीएम ने वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है, बताइए। तो किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? आंध्र प्रदेश सरकार के साथ समझौता किया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर बात करें कि आंध्र प्रदेश के जो कडप्पा जिला है, यहाँ पर तेरहवीं शताब्दी में मंदिर की खोज की गई थी, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में सल्लील हाल ही में सल्लीत ओनो किस राज्य की कैबिनेट का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बनी है? तो किस राज्य की कैबिनेट का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बनी है? नागालैंड, इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि आपसे प्रश्न ये भी बन सकता है कि साथियों नागालैंड की कैबिनेट का नेतृत्व करने वाली पहली महिला का नाम बताइए, तो सल्लीत ओनो का नाम आपको ध्यान रखना है। प्रश्न किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, लेकिन ये गारंटी है कि प्रश्न पूछा जाएगा तो इसी प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। अब नागालैंड का जिक्र आया था तो नागालैंड के राज्यपाल जो अभी हाल फिलहाल में बने हैं वो कौन बने हैं? ला गणेशन बने हैं, ये बात भी आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसने as good as my word a memoir नामक पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक के लेखक आपसे पूछे जा रहे हैं तो के एम चंद्रशेखर का नाम आपको ध्यान रखना है, ये इस पुस्तक के लेखक हैं। उसके बाद अगर बात करें कि मोदी शॉपिंग एक ग्लोबल ऑर्डर इन इनफ्लक्स नाम की पुस्तक साथियों किसने लॉन्च की है, तो जेपी नड्डा ने लॉन्च की है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं नेपाल के राष्ट्रपति हाल फिलहाल में जो साथियों बने हैं वो कौन बने हैं, यानी कि मार्च के महीने में नेपाल के राष्ट्रपति जो बने हैं वो रामचंद्र पौडेल बने हैं, इनका नाम आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर बात करें साथियों, अभी मैंने आपको बताया था कि कुवैत के प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल सबा का नाम आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए हाल ही में किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला शुरू किया है। तो प्रश्न फिर से मैं आपको बता रहा हूं, कई प्रकार से पूछा जा सकता है। पूछा जाएगा कि आरोग्य महिला कार्यक्रम कहां पर शुरू किया गया है, तो तेलंगाना में शुरू किया गया है। पूछा जाएगा साथियों कि ये कैसा कार्यक्रम है, तो ये एक स्वस्थ कार्यक्रम है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए तेलंगाना में समता कुंभ शुरू किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें हाल ही में रिलायंस लाइफ साइंसेस को किस आईआईटी ने किस आईआईटी से जोन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस मिला है, तो अगर बात करें किससे मिला है तो आईआईटी कानपुर से मिला है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। अगर बात करें साथियों कि आईआईटी रोपड़ में कौन से उत्सव की शुरुआत की गई है, तो युवा उत्सव की शुरुआत की गई है। और किसने इस उत्सव की शुरुआत की थी, तो अनुराग ठाकुर ने इस उत्सव की शुरुआत की थी, ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर बात करते हैं किस देश ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बनाने का प्रस्ताव दिया है, तो किस देश ने दिया है, अपने भारत ने दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर बात करें कि भारत ने दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है, प्रश्न आपसे बनेगा कि विश्व में ऐसा कौन सा देश है जिसने पहला बांस बैरियर लगाया है, तो भारत ऑप्शन में होगा, आपको भारत लगा देना है। अगर बात करें हाल ही में भारत और किस देश ने सेमीकंडक्टर पर समझौता करने की घोषणा की है, तो साथियों किस देश ने, तो अमेरिका इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। यानी कि भारत और अमेरिका देश ने एक समझौता करने की घोषणा की है, किस पर, सेमीकंडक्टर पर। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर बात करें भारत और अमेरिका की, तो इसरो को भारत और अमेरिका के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित एन I S A R उपग्रह मिला है, यह आपको ध्यान रखना है। छत्तीसवें नंबर के प्रश्न की अगर बात करते हैं कि हाल ही में किस राज्य ने केंद्र से पोस्ता की खेती करने की अनुमति देने का आग्रह किया है, ओडिशा, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल। तो क्या इसका जवाब होगा पश्चिम बंगाल, आपका राइट आंसर हो जाता है। यानी कि पश्चिम बंगाल ने केंद्र से पोस्ता की खेती करने की अनुमति का आग्रह किया है, किस राज्य ने, तो पश्चिम बंगाल ने। उसके बाद अगर बात करते हैं साथियों पश्चिम बंगाल का मुख्य सूचना आयुक्त किसे बनाया गया है, तो डीजीपी वीरेंद्र को जो है वो पश्चिम बंगाल का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है, आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर बात करते हैं कि सिटी इंडेक्स 2023 में सबसे ज्यादा महिला अरबपतियों की सूची में कौन सा जो है वो देश शीर्ष पर रहा है? साथियों, ये टॉप लेवल का क्वेश्चन है और ट्रेंडिंग वाला क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछा जाएगा, इसलिए आपको ध्यान रखना है, क्योंकि सिटी इंडेक्स 2023 में सबसे ज़्यादा महिला अरबपतियों की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है तो अमेरिका रहा है। अगर बात करें साथियों, अभी जो मैंने आपको बताया था, रिवीजन बहुत ज़रूरी है। भारत और अमेरिका के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित जो एनएसआईआर है, एनआईएसएआर है, निसार उपग्रह, ये मिला है साथियों भारत और अमेरिका के द्वारा किसको? इसरो को। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा राज्य चौथी महिला नीति पेश करेगा? चौथी महिला नीति पेश करेगा तो महाराष्ट्र सरकार करेगी, आपको ध्यान रखने। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। पहली बार महिला प्रीमियम लीग नवी मुंबई कहां पर में शुरू हुई थी? यानी कि जो पहली बार महिला प्रीमियम लीग थी ये कहां पर शुरू हुई थी? तो नवी मुंबई में शुरू हुई थी, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद अगर बात करते हैं कि हाल ही में किस देश के क्रिकेटर शॉन मार्श ने प्रथम श्रेणी के क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है, या आपसे साथियों पूछा जा रहा है, तो ऑस्ट्रेलिया इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। साथियों मैं चाहता हूं कि कम समय में आपको वो कंटेंट दिया जाए जो परीक्षा के लिए वाकई में उपयोगी हो, जो परीक्षा में पूछा जाता है, क्योंकि मैंने कई सालों की परीक्षाओं का एनालिसिस किया है कि किस प्रकार के करंट अफेयर के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो मैंने साथियों जिस प्रकार के करंट अफेयर के क्वेश्चंस देखे हैं उन्हीं कर उसी प्रकार के करंट अफेयर को यहाँ पर कवर किया जाएगा। और मैं आपसे बिल्कुल साथियों दावे के साथ कह सकता हूं कि इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे। चलिए, तो हाल ही में किस देश के क्रिकेटर शॉन मार्श ने प्रथम श्रेणी के क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो ऑस्ट्रेलिया के ये क्रिकेटर हैं। अगर बात करते हैं साथियों ऑस्ट्रेलिया की, तो छिपकली की एक नई प्रजाति जिसका नाम है फाइलोरस फिम्ब्रिएटस, ये कहां पर खोजी गई है? तो ऑस्ट्रेलिया में खोजी गई है। चलिए उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसे देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिला है? तो किसे मिला है साथियों? उत्तराखंड को मिला है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू की है। अच्छा क्वेश्चन है और अच्छा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसने द्वारा, किसके द्वारा लिखित पुस्तक Mundaka Upanishad the gateway to eternity eternity का विमोचन किया गया है। तो साथियों किसके द्वारा ये पुस्तक आपको बताना है, विमोचन किया गया है, तो कर्ण सिंह के द्वारा इसका विमोचन किया गया है। आंसर आपका जो जाता है वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अगर बात करें यहाँ पर as good as my word a memoir नामक पुस्तक, इसके लेखक साथियों किसने लिखी है? तो चंद्रशेखर ने लिखी है। ये प्रश्न भी मैं आपको बता चुका हूं। चलिए उसके बाद देखिए बयालीसवें नंबर का प्रश्न है कि भारत और कौन सा देश आर्थिक रक्षा संबंधों को मजबूत करने पर सहमत हुआ है, बताइए। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करते हैं तो आर्थिक रक्षा संबंधों पर मजबूत करने पर इन दोनों ने सहमति जताई है, ये दोनों राजी हुए हैं। अगर बात करें यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने अपनी करेंसी से ब्रिटिश राजधानी सॉरी ब्रिटिश राजशाही की तस्वीरें हटाने की घोषणा की है, तो किस देश ने घोषणा की है? ऑस्ट्रेलिया ने घोषणा की है।
हाल ही में ईरान और कौन सा देश एक दूसरे के देश में दूतावास खोलने पर सहमत हुआ है? बताने की कोशिश कीजिए इस प्रश्न का सही उत्तर आपका क्या हो सकता है। तो सऊदी अरब इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ईरान और सऊदी अरब देश ने एक दूसरे देश में दूतावास खोलने के लिए सहमत हुए हैं। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। सऊदी अरब ने 800 अरब डॉलर के मेगा प्रोजेक्ट मुकाब की घोषणा की है, तो किस देश ने की है? इस प्रकार से प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि 800 अरब डॉलर के मेगा प्रोजेक्ट मुकाब की घोषणा किस देश ने की है, तो सऊदी अरब ने की है। इस प्रकार से साथियों आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद अगला प्रश्न देखिए कि हाल ही में किस आईआईटी के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुओं सॉरी नए जीवाणुरोधी अणु IITR double zero six nine three की खोज की है, तो आईआईटी रुड़की ने साथियों ये किया है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाता है। उसके बाद देखिए कि रिलायंस लाइफ साइंसेस को आईआईटी कानपुर से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस मिला है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है। तो दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का जो उद्घाटन किया गया है साथियों वो कर्नाटक में किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? तो नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। ये दो बातें आपको ध्यान रखना है। और कर्नाटक के संबंध में मैंने आपको एक बात बताई थी कि साथियों चौवन साल बाद किसको संतोष ट्रॉफी जीती है, तो कर्नाटक ने ही जीती है। अगर बात करते हैं छियालीसवें नंबर के प्रश्न की, तो हाल ही में भारत के लिए सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं, आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों कौन बने हैं? अक्षय पटेल बने हैं, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाता है, आपको ध्यान रखना है। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन है? तो शबनीम इस्माइल का नाम भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि टेक महिंद्रा ने किसे एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है, बताइए भाई। देखिए एमडी की फुल फॉर्म होती है मैनेजिंग डायरेक्टर, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ की फुल फॉर्म होती है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, इतना आपको ध्यान रखना है। तो एमडी और सीईओ के रूप में साथियों किसे नियुक्त किया गया है? मोहित जोशी को नियुक्त किया है। टेक महिंद्रा ने एमडी और सीईओ के रूप में मोहित जोशी को नियुक्त किया है, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं कि ईएमई इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है, तो गीता रमन का नाम आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ पर खुलेगा भाई? तो कहाँ पर गुड़ खुलेगा? एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जम्मू कश्मीर में खुलेगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है साथियों। अगर बात करते हैं यहाँ पर जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर में डोडा में सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज लगाया गया है, ये भी आप लोग एक बार अपने जहन में बिठाएंगे। उसके बाद देखिए कि हाल ही में अशोक लेलैंड ने कहाँ all women production line launch की है, बताने की कोशिश कीजिए। तो कहाँ पर की है साथियों? तमिलनाडु में की है, इसलिए आंसर आपको ऑप्शन नंबर सी के साथ जाता है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि भारत का सबसे पहले पॉइंट की बात करें तो भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट जिसका नाम है चेंगलपट्टू, तो चेंगलपट्टू कहां पर लॉन्च किया गया है? तमिलनाडु में लॉन्च किया गया है, ये प्रश्न मैं आपको बता चुका हूं।
अगर बात करें हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में अधिकतम वन क्षेत्र विकसित हुआ है? चलिए तो अगर बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो सकता है, तो आंध्र प्रदेश, जो लोग भी ऑप्शन नंबर सी के साथ हैं बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगले नंबर का प्रश्न है, लेकिन उससे पहले आप लोग याद रखेंगे कि आंध्र प्रदेश का जो कडप्पा जिला है यहाँ पर तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई थी। चलिए उसके बाद अगर बात करें, ठीक है, अभी हाल फिलहाल में जो किया था मैं आपको बता दूं, आंध्र प्रदेश का जो कडप्पी जिला है यहाँ पर तेरहवीं शताब्दी में बना एक मंदिर था, उसकी हाल फिलहाल में अभी खोज की गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य का पूरा broad gate broad gauge network भारतीय रेलवे द्वारा विद्युतीकृत किया गया है? तो साथियों उत्तराखंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है। आपको ध्यान रखना है कि उत्तराखंड राज्य का पूरा ब्रॉड गेज नेटवर्क भारतीय रेलवे द्वारा विद्युतीकृत किया गया है। चलिए तो उसके बाद देखेंगे कि उत्तराखंड को देश का पहला इलेक्ट्रॉनिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिलेगा, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। हाल ही में साझा बौद्ध विरासत पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है, यह प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। आंसर आपका किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। हाल ही में जी ट्वेंटी फूल उत्सव कहां पर शुरू हुआ है? साथियों नई दिल्ली में शुरू हुआ है जी ट्वेंटी फूल उत्सव। ये प्रश्न भी साथियों स्टार लगाकर अपने जहन में बिठाने वाला है। उसके बाद देखेंगे कि हाल ही में किसे सिलिकॉन वैली बैंक के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर टिम मायोपोलोस की, तो किसे सिलिकॉन वैली बैंक के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो टिम मायोपोलोस को नियुक्त किया गया है। उसके अलावा अगर बात करें E M E E I E M E इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो गीता राणा बनी है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि हाल ही में आई सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार 2018 से 2022 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म इंपोर्टर इंपोर्टर कहां पर कौन है, ये आपसे पूछा जा रहा है। कौन सा देश है? भारत है, जापान है या पाकिस्तान है? तो अगर बात करें साथियों सिपरी की जो रिपोर्ट है उसके अनुसार 2018 से 2022 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर जो बना है वो भारत बना है, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अगर बात करें भारत के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रॉपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए हाल ही में आई डीजीसीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज्यादा महिला पायलट किस देश में है? तो दुनिया में सबसे ज्यादा महिला पायलट अपने भारत में है। उसके बाद देख अगर बात करें एरिक गॉर्सेटी भारत में अमेरिकी एम्बेसडर नियुक्त किए गए। आपसे पूछा जाएगा कि किसे भारत में अमेरिकी एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, तो एरिक गारसेटी को किया गया है, ये बात आपको ध्यान रखना है।
अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में किसे असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो किसे किया गया है? तपन सैकैया को किया गया है, इसलिए आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन बात करें, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको आपसे पूछा जाएगा कि जो पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव था ये कहाँ पर शुरू हुआ था? तो असम में शुरू हुआ था। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में किस देश के विश्व कप विजेता फुटबॉलर जिनका नाम है मेसत ओजिल, तो मेसत ओजिल ने संन्यास की घोषणा की है, तो मेसत ओजिल साथियों किस देश के थे ये आपसे साथियों पूछा जाएगा। तो किस देश के थे बताने की अगर कोशिश करेंगे तो जर्मनी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। मेसत ओजिल ने संन्यास की घोषणा की है और ये जर्मनी देश के हैं। अगर बात करें यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मार्केल को सम्मानित किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो छत्तीसगढ़ सरकार ने कौन सी योजना शुरू की है? मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ के राज्यपाल के रूप में शपथ किसने ली है? तो विश्वभूषण हरिचंदन ने ली है, ये बात आपको ध्यान रखना है। साथियों अभी 12 से 13 राज्यों के नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं, तो कई सारे मैं आपको साथियों वीडियो के माध्यम से कई सारे राज्यों के राज्यपाल मैं आपको याद करा दूँगा, बस आपको वीडियो में बने रहना है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है? तो क्या होगा साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हल्द्वानी आपको ध्यान रखना है। उत्तराखंड के उत्तराखंड के हल्द्वानी में उत्तराखंड सरकार जो है वो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आपको ध्यान रखना है। अगर साथियों बात करते हैं हम लोग के पशु चिकित्सा और आयुर्वेद पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर हुआ था? तो हरिद्वार में हुआ था, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य युवा नीति और युवा पोर्टल का अनावरण किया है? आपसे पूछा जा रहा है तो मध्य प्रदेश आपको ध्यान रखना है। मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं इन्होंने राज्य युवा नीति और पोर्टल युवा पोर्टल का अनावरण किया है, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं साथियों मध्य प्रदेश के भोपाल की, तो तीसरा दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहां पर किया गया था? तो मध्य प्रदेश के भोपाल में ही किया गया था, आपको ध्यान रखना है। चलिए, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने ऑनलाइन जुए के खिलाफ विधेयक को फिर से अपनाया है? तो साथियों यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? तमिलनाडु आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है जो ऑनलाइन जुए का जुए के खिलाफ विधेयक था इसको फिर से किस राज्य ने अपनाया है? तो तमिलनाडु की विधानसभा ने अपनाया है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगर बात करें अशोक लेलैंड की, तो इन्होंने तमिलनाडु में all women production line launch की। भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट जो है वो चेंगलपट्टू है, कहां पर लॉन्च किया? तमिलनाडु में लॉन्च किया। तो साथियों ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है, कौन से दो पॉइंट आपको जो है वो ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि अशोक लेलैंड जो है इन्होंने तमिलनाडु में all women production line launch की है। और दूसरा प्रश्न आपका, दूसरा पॉइंट यहाँ से शुरू होता है कि भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट जिसका नाम चेंगलपट्टू है, ये तमिलनाडु में लॉन्च किया गया है। अब उसके बाद अगर साथियों यहाँ पर बात करते हैं कि हाल ही में भारत और किस देश ने अरब सागर में संयुक्त अभ्यास कोंकण अभ्यास आयोजित किया है, बताइए भाई। चलिए, तो भारत और किस देश के बीच, तो भारत और यूके के बीच कोंकण संयुक्त अभ्यास आयोजित किया गया है, ये आप सभी लोगों को ध्यान रखना है। और कहां पर आयोजित किया गया है, तो अरब सागर में आयोजित किया गया है। अगर बात करें यूके ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है, पूछा जाएगा किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है, तो यूके ने किया है। अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में G twenty research and innovation initiative gathering का आयोजन कहां पर हुआ है, बताने की कोशिश कीजिए। तो असम राज्य में हुआ है, आप सभी लोगों को याद रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाता है। मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव कहां पर हुआ है, तो असम में हुआ है। अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में किसे केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है, तो उनका नाम मैं आपको बता देता हूं, वासुदेवन नारायण उनका नाम है। इनको केरल का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है, आपको ध्यान रखना है। चलिए अगर बात करें साथियों, संगीत कलानिधि पुरस्कार से बॉम्बे जयश्री को सम्मानित किया है, यह भी आपको ध्यान रखना है। हाल ही में घोड़ों का त्योहार घोड़ा यात्रा कहां पर मनाया गया है, तो नेपाल, आपको ध्यान रखना है, नेपाल में साथियों क्या मनाया गया है, घोड़ा यात्रा महोत्सव मनाया गया है, सॉरी त्योहार मनाया गया है, महोत्सव मनाया गया है, ये बात आप सभी लोगों को याद रखना है। और अभी मैंने आपको बताया था कि नेपाल के राष्ट्रपति कौन बने हैं, रामचंद्र पौडेल नेपाल के राष्ट्रपति बने हैं, ये बात भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए, जो कि यहाँ पर नीचे साथियों मेंशन किया गया है। अगर बात करें हाल ही में जारी लिस्ट में स्वयं निर्मित अरबपतियों में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है, आपसे पूछा जा रहा है। तो अगर बात करते साथियों, चीन पहले नंबर पर रहा है, भारत तीसरे नंबर पर और यूएसए दूसरे नंबर पर रहा है। भारत की पोजीशन भी आपको ध्यान रखनी है। चीन की संसद में नए प्रीमियम के रूप में किसको नामित किया गया है, तो ली कियांग को नामित किया गया है, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। चलिए अब उसके बाद देखेंगे साथियों अगले नंबर का प्रश्न जो है कि हाल ही में किस देश के क्रिकेटर आसिफ शेख ने 2022 Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award जीता है। तो ये अवार्ड तो साथियों 2022 का है, मिला कब है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो मिला तो मार्च 2023 में है। तो साथियों नेपाल देश के ये क्रिकेटर हैं जिनका नाम है आसिफ शेख, इनको 2022 का Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award मिला है। ये नेपाल के हैं और इनका नाम आपको ध्यान रखना है। फिर से मैं नेपाल के राष्ट्रपति का जिक्र करूंगा, रामचंद्र पौडेल इनका नाम है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ की का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है, तो एमडी की फुल फॉर्म होती है मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ की फुल फॉर्म होती है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये बात मैं आपको बता चुका हूं। तो इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है, तो मनमीत के नंदा को दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है।
उसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है कि कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? तो चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया है, ये आपको ध्यान रखना है। सत्तरवें प्रश्न की अगर बात करते हैं कि हाल ही में स्टारबक्स के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पंकज गुप्ता को, लक्ष्मण नरसिम्हा को, ललित कुमार गुप्ता को। तो किसको नियुक्त किया गया है? लक्ष्मण नरसिम्हा को नाम आपको ध्यान रखना है, लक्ष्मण नरसिम्हन का नाम आपको ध्यान रखना है। इनको स्टारबक्स के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। उसके बाद देखिए कि हनीवेल ने सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो विमल कपूर को सीईओ बनाया गया है। किसका? हनीवेल का। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, आप सभी लोग साथियों से सारे क्वेश्चंस ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि हाल ही में इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड ने किस देश के लिए तीन अरब डॉलर के राहत पैकेज को मंजूरी दी है? तो श्रीलंका की अगर बात करते हैं तो आईएमएफ ने श्रीलंका देश के लिए तीन अरब डॉलर के राहत पैकेज को मंजूरी दी है, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। अगर श्रीलंका की बात करते हैं तो श्रीलंका के बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नेस्ट्रो खाता खोला है। नेस्ट्रो खाता किसने खोला है? श्रीलंका की बैंक ने खोला है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अगर बात करते हैं बहत्तरवें नंबर के प्रश्न की, तो हाल ही में स्वस्थ का अधिकार विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो पहला राज्य साथियों कौन सा बना है? राजस्थान बना है, ये बात आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अगर राजस्थान के जयपुर की बात करते हैं तो भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला कहाँ पर स्थापित की जाएगी? तो जयपुर में स्थापित की जाएगी, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके अलावा देखिए कि हाल ही में केरल की पहली ट्रांसजेंडर वकील के रूप में राज्य की राज्य की बार काउंसिल में कौन नामित हुई हैं? तो कौन नामित हुई हैं, इनका नाम की बात करें तो पद्मा लक्ष्मी का नाम आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका भाई ऑप्शन नंबर बी के साथ जाता है। उसके बाद अगर बात करें कि कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया है, ये बात भी मैं आपको बता चुका हूँ। चौहत्तरवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और इस प्रश्न का आपको बताना है सही उत्तर क्या होगा कि हाल ही में कौन सी राज्य सरकार हाथियों की सुरक्षा के लिए 600 युवा गजमित्र नियुक्त करने की योजना बना रही है। तो वो कौन सी साथियों राज्य सरकार है जो ये योजना बना रही है? पश्चिम बंगाल वो योजना है जो हाथियों की सुरक्षा के लिए 600 युवा गजमित्र नियुक्त करने की योजना बना रही है, आपको ध्यान रखना है। ये बात मैं आपको बता चुका हूं कि पश्चिम बंगाल ने केंद्र में पोस्ता की खेती करने के लिए साथियों अनुमति का आग्रह किया है, ये आपको ध्यान रखना है। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका के राष्ट्रपति से राष्ट्रीय मानविकी पदक मिलेगा? तो किसको मिलेगा साथियों? मिंडी कैलिंग को मिलेगा, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाता है। और जो लोग भी ऑप्शन नंबर ए के साथ है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आपको ये बात ध्यान रखना है कि सरस्वती सम्मान 2022 के लिए किसको चुना गया है? तो शिव शंकरी को चुना गया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने अपना पहला सबमरीन बेस शुरू किया है? तो साथियों बताने की कोशिश करेंगे कि म्यांमार है, बांग्लादेश है, मालदीव है। तो बांग्लादेश का नाम आपको ध्यान रखना है, क्यों? क्योंकि बांग्लादेश ने अपना पहला सबमरीन बेस शुरू किया है। प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा। उसके अलावा मैं आपको ये भी बता चुका हूँ कि बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो मोहम्मद शहाबुद्दीन इनका नाम है और ये बांग्लादेश के बाईसवें नंबर के राष्ट्रपति बन चुके हैं। उसके अलावा अगर बात करते हैं कि हाल ही में किस देश के बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नेस्ट्रो खाता खोला है, तो किस देश के साथियों अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था श्रीलंका देश के, इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि श्रीलंका देश के एक बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नेस्ट्रो खाता खोला है। अगर बात करें यहाँ पर साथियों सीडी, जो दिग्गज सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगवाई गई है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और आपको बताना है इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो सकता है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार पंजीकरण के लिए झरनी योजना, झरनी योजना पोर्टल लॉन्च की है? तो झरनी दो बातें आप लोग यहाँ पर साथियों ध्यान रखेंगे। पहली बात आपको ध्यान रखना है कि झरनी योजना पोर्टल किसने लॉन्च किया है, तो झा से झरनी हो जाएगा और झा से झारखंड हो जाएगा। तो झरनी योजना पोर्टल तो झारखंड में लॉन्च किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन किसके लिए शुरू किया गया है, दूसरी बात आपको ध्यान रखना है, रोजगार पंजीकरण के लिए शुरू किया गया है। चलिए झारखंड का जिक्र था तो झारखंड के अगर राज्यपाल आपसे पूछ लिया जाए तो सीपी राधाकृष्णन आपको ध्यान रखना है, झारखंड के राज्यपाल हैं। पाँच से छह राज्यों के राज्यपाल मैं आपको साथियों बता चुका हूं, ठीक है। चलिए हाल ही में किसे संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो किसको साथियों संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? बॉम्बे जयश्री को, गीता राणा को, रश्मि शुक्ला को, किसको किया जाएगा? तो बॉम्बे श्री को अगर बात करें तो इनको संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। फिर से मैं आपको रिवाइज करा देता हूं, सरस्वती सम्मान 2022 के लिए किसको चुना गया है? तो शिवशंकरी को चुना गया है। चलिए भाई अब अगर उसके बाद अगर बात करें कि हाल ही में किसे संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, तो ये क्वेश्चन तो साथियों रिपीट हो चुका है, लेकिन बॉम्बे जयश्री इसका राइट आंसर हो जाता है। अगले नंबर का साथियों प्रश्न है कि हाल ही में किसे कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है और उत्तर मैं आपको बता देता हूं कि ललित कुमार गुप्ता इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है। तो ललित कुमार गुप्ता को कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी बनाया गया है, ये बात आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें ताजिकिस्तान की, तो ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट को ऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया है। ऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया है, यह बात आपको ध्यान रखना है।
अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में पुरुष और महिलाओं के लिए चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप कहाँ पर शुरू की गई है साथियों? तो ये कहाँ पर शुरू की गई है? असम में शुरू की गई है, यह बात भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए, उसके अलावा अगर बात करें कि पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव कहाँ पर होगा तो असम में होगा। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताने की कोशिश करेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय ने किस देश के राष्ट्रपति के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है? अच्छा क्वेश्चन है साथियों, आपको ध्यान रखना है। मैं आपको बता देता हूं कि अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय ने रूस के जो राष्ट्रपति हैं इनके खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें साथियों, एफ ए टी एफ ने रूस की सदस्यता रद्द की है, यह भी आप लोग ध्यान देंगे। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि हाल ही में धूम्रपान कानूनों के लिए किस शहर को स्वस्थ शहरों के लिए साझेदारी पुरस्कार मिला है, बताइए। पुणे को, बेंगलुरु को, लखनऊ को, किसको मिला है? तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, धूम्रपान कानूनों के लिए बेंगलुरु को स्वस्थ शहरों के लिए साझेदारी पुरस्कार मिला है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर जो है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में, यानी कि रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रश्न मैं आपको बता चुका हूं, उत्तर मैं आपको बता चुका हूं, के आर पार्वती को ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में नियुक्त किया गया है। यह आप सभी लोगों को ध्यान देना है। अगर बात करें टीसीएस का, टीसीएस का सीईओ किसे बनाया गया है? तो कृति वासन को टीसीएस का सीईओ नियुक्त किया गया है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगर बात करते हैं छियासीवें नंबर के प्रश्न की, तो किस राज्य की बर्डा डब्ल्यू एल एस को एशियाई शेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है, बताइए भाई। तो किस राज्य की साथियों? गुजरात राज्य की। गुजरात राज्य की साथियों बर्डा डब्ल्यू एल एस को एशियाई शेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है, आपको ध्यान रखना है। और अगर गुजरात की बात करें तो जस्टिस सोनिया गोकानी गुजरात के हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी है। परीक्षा में प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन गुजरात के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बनी है, तो जस्टिस सोनिया गोकानी का नाम आपको ध्यान रखना है और उत्तर लगा देना है आपको बहुत ही शानदार तरीके से। अब उसके बाद देखिए कि हाल ही में नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति कौन चुने गए हैं, आपसे साथियों पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए। देखिए उपराष्ट्रपति का जिक्र है तो मैंने आपको बताया था कि नेपाल के राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो रामचंद्र पौडेल जो हैं ये नेपाल के राष्ट्रपति बने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगर नेपाल की बात करें तो सार्क मुझे याद आ जाता है, सार्क का मुख्यालय आपसे पूछा जाता है तो काठमांडू में सार्क का मुख्यालय स्थापित है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति कौन चुने गए हैं, तो राम सहाय प्रसाद यादव चुने गए हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर के प्रश्न की, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 19 नए जिलों और 3 नए संभागों की घोषणा की है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए भाई।
तो इस प्रश्न के उत्तर के साथियों बात करते हैं, क्या इसका राइट आंसर होगा। आप सभी लोग ध्यान रखेंगे कि राजस्थान के मुख्यमंत्री ने 19 नए जिलों और 3 नए संभागों की घोषणा की है, बात आपको ध्यान रखना है। देखिए राजस्थान का जिक्र आया है तो मुझे एक प्रश्न याद आ जाता है, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला कहाँ पर स्थापित की जाएगी? तो राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थापित की जाएगी। आपसे पूछा जाएगा जो 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस है ये कहाँ पर आयोजित की जाएगी? ये भी राजस्थान के जयपुर में आयोजित की जाएगी, ये आप सभी लोगों को याद रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है कि भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला जयपुर में स्थापित की जाएगी, ये मैं आपको बता चुका हूं, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने प्राकृतिक खेती पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो किस राज्य ने किया है साथियों? मणिपुर राज्य ने किया है, ये बात आपको ध्यान रखना है। यानी कि मणिपुर राज्य के राज्यपाल ने प्राकृतिक खेती पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया है, आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ पर मणिपुर की बात आई है तो आपसे पूछा जाएगा यशांग उत्सव कहाँ पर मनाया गया है? तो मणिपुर में यशांग महोत्सव मनाया गया है, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। उसके अलावा अगर बात करें कि साथियों अमित शाह ने 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का जो अनावरण किया है, उद्घाटन किया है, ये कहाँ पर किया है? तो मणिपुर में किया है। एक उत्सव मैंने आपको बताया था यशांग उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? मणिपुर में। और गान नगाई उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? मणिपुर में। ये सारी जानकारी आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि हाल ही में किसे लग्जर के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा? विराट कोहली इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है तो आपको ध्यान रखना है साथियों सूर्य कुमार यादव को बनाया गया है। मैं आपको बता चुका हूं कि पेप्सी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया था? रणवीर सिंह को पेप्सी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। मिंत्रा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो रणबीर कपूर को मिंत्रा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ये सारी जानकारी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि हाल ही में किसने बिपिन the man, हाल ही में किसने Bipin the man behind the university नामक पुस्तक लिखी है साथी? तो ये पुस्तक किसने लिखी है आपसे पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश करेंगे इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बताइए भाई। तो ये पुस्तक साथियों किसने लिखी है? रचना विश्वास ने ये पुस्तक लिखी है, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अगर बात करें कि डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी द्वारा लिखित उपन्यास पागल खाना को व्यास सम्मान 2022 के लिए चुना गया है, तो यह बात बिल्कुल सही है। प्रश्न आपका जो बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा कि पागल खाना को, यानी कि जो एक उपन्यास है पागल खाना, इसको व्यास सम्मान 2022 के लिए चुना गया है, ये किसके द्वारा लिखित है? तो डॉक्टर ज्ञान चंद्र चतुर्वेदी के द्वारा ये लिखित है। अब उसके बाद देखिए कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य के कार्यकर्ताओं के लिए 10% क्षैतिज आरक्षण की घोषणा की है? तो किसने की है साथियों? उत्तराखंड ने की है, ये बात आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा।
उत्तराखंड की अगर बात करें, आपसे पूछा जाएगा साथियों कि उत्तराखंड के विधानसभा में कौन सा उत्सव मनाया गया है, तो फूलदेई उत्सव मनाया गया है, आप सभी लोगों को ध्यान रखना है। चलिए अगर मैं आपसे साथियों ये पूछूं कि बताइए भाई, भारत का पहला ऐसा राज्य कौन सा बना है जिसने रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू की है, तो उत्तराखंड ऐसा पहला राज्य है जिसने रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू की है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और बताना है आपको इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है कि हाल ही में किस राज्य में पहली बार इलेक्ट्रिक इंजन से चलने वाली रेलगाड़ी चलेगी, बताइए भाई। गुजरात में, उड़ीसा में, मेघालय में या तमिलनाडु में? तो कहां पर चलेगी? मेघालय में चलेगी, इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ आपका आंसर जाएगा। मैं आपको बता चुका हूं कि वांगला महोत्सव कहां पर मनाया गया है, तो मेघालय में मनाया गया है वांगला महोत्सव, आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। जो मेघालय के मुख्यमंत्री हैं इन्होंने कार्यक्रम शुरू किया है, इस कार्यक्रम का नाम क्या है? नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम इस कार्यक्रम का नाम है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय में कौन शीर्ष पर रहा है, तो मेघालय राज्य शीर्ष पर रहा है प्रति कृषि परिवार और औसत मासिक आय में। ये प्रश्न महत्वपूर्ण है, ये पॉइंट महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसने भारत के सबसे वरिष्ठ सैन्य चिकित्सक सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है, ये नाम आपको बताना है। तो दलजीत सिंह इनका नाम है। ये प्रश्न का उत्तर आपको ध्यान रखना है साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं कि एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में साथियों तबलेश पांडे को प्रमोट किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। पचानवे नंबर का प्रश्न आप लोग देखेंगे और बताने की कोशिश करेंगे राइट आंसर कि हाल ही में दो दिवसीय एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहां पर होगी, आपको बताना है साथियों कहां पर होगी, तो लखनऊ में होगी, यानी कि आंसर आपका किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ आपका आंसर जाता है। उसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है कि भारत में अमेरिकी ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है, तो एरिक गारसेटी को नियुक्त किया गया है। उसके बाद देखिए कि हाल ही में किसे वियाकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। तो साथियों मैं आपको कई सारे ब्रांड एम्बेसडर बता चुका हूं, जैसे कि जियो सिनेमा का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, तो सूर्य कुमार यादव को बनाया गया है। पेप्सी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है, तो रणवीर सिंह को बनाया गया है। मिंत्रा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है, तो रणबीर कपूर को बनाया है। ये बात आपको ध्यान रखना है। रणवीर सिंह जो है ये पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर है और मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर रणबीर कपूर हैं, दोनों में बहुत ही अंतर है। चलिए अब अगर बात करें यहाँ पर वियाकॉम 18 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, तो महेंद्र सिंह धोनी को बनाया गया है, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा मैं आपको बता ही चुका हूं कि जियो सिनेमा का ब्रांड एम्बेसडर सूर्य कुमार यादव को बनाया गया है। उसके अलावा देखिए साथियों कि हाल ही में किसे P F R D A का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, तो बताने की कोशिश करेंगे कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो सकता है।
तो सबसे पहले हम लोग बात करें कि यहाँ पर कि इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, तो P F R D A की फुल फॉर्म क्या होती है? तो pension fund regulatory and development authority इसकी फुल फॉर्म होती है। और इसका अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दीपक मोहंती को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ये बात भी आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं, बिल्कुल सही उत्तर है आपका। उसके अलावा बात करें कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है, तो रोहित जावा का नाम आपको ध्यान रखना है। इनको ही साथ ही हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड का एमडी सीईओ नियुक्त किया गया है। अब प्रश्न आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इस लिमिटेड का एमडी कौन बनाया गया है, ठीक है, या प्रश्न आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सीईओ किसे नियुक्त बनाया गया है, ठीक है। तो दोनों ही बातें आप लोग ध्यान रखेंगे, दोनों का जवाब आपका एक हो जाएगा, एमडी भी वही और सीईओ भी वही। उसके बाद देखिए कि हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में जेफरी बाबा प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है भाई, किसने किया है बताइए भाई। यानी कि भारत और किस देश ने किया है, तो भारत और श्रीलंका ने नई दिल्ली में जेफरी बाबा प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। आप सभी लोगों को ध्यान रखना है। आंसर आपका भाई ऑप्शन नंबर बी के साथ जाता है। उसके अलावा अगर बात करें जो सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगवाई गई है, ये भी आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए कि हाल ही में टीसीएस का सीईओ किसे नियुक्त किया गया है, तो टीसीएस का सीईओ किसे नियुक्त किया गया है ये बात भी मैं आपको बता चुका हूं साथियों। के कृतिवासन को टीसीएस का सीईओ बनाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार लगाने वाला क्वेश्चन है। उसके बाद देखिए अंतिम नंबर का हंड्रेडवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सौवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि हाल ही में किस राज्य के विधानसभा भवन में फूलदेई उत्सव मनाया गया है? तो फूलदेई उत्सव साथियों किस राज्य के विधान भवन में मनाया गया है? तो उत्तराखंड के विधानसभा भवन में कौन सा उत्सव मनाया गया है? तो फूलदेई उत्सव मनाया गया है। या हो सकता हो आपसे ऐसे भी पूछा जाए कि फूलदेई उत्सव किस राज्य में मनाया गया है, तो उत्तराखंड राज्य में मनाया गया है। तो दोनों ही तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो ये थे साथियों मार्च 2023 के 100 अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर। मार्च का आपका एक भी क्वेश्चन इस क्लास को अटेंड करने के बाद मेरे ख्याल से नहीं छूटेगा। तो उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएंगे। क्लास को लाइक करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें Guruji WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।